हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? तो Yum Moms Kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को अगर मेरी वीडियो थोड़ी भी पसंद आती हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ साथ बेल आइकन की घंटी भी दबा दीजिएगा, जिससे कि आने वाली हर नोटिफिकेशन आपके पास सही समय पे मिलती रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो को फुल वॉच करना मत भूलिएगा। अगर आपको कोई दिक्कत आए तो हमें कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं।
तो चलिए आज हम बनाने जा रहे हैं होटल में जो सबसे फेवरेट सभी का, बच्चे बड़े सभी का जो फेवरेट डिश होता है crispy chilli babycorn, वही हम बनाने जा रहे हैं। तो मेरे साथ लास्ट तक जुड़े रहिएगा। इसको स्टोर कैसे करना है, 2 मिनट में भी आप किसी को बना के कैसे खिला सकते हैं, वो सारे टिप्स हम इसमें बताएंगे। तो लास्ट तक फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा। तो ये हम babycorn ले लिए हैं, 300 ग्राम 2 पैकेट हम babycorn ले लिए हैं। देखिए इस तरह का babycorn बिल्कुल नरम नरम है। तो आजकल कहीं भी मिल जा रही है स्टोर में। तो चलिए इसको हम कट कर लेते हैं डायमंड शेप में। आप जैसे भी इच्छा हो कट कर सकते हैं। हम डायमंड शेप में काट देते हैं और जो मोटा वाला होगा ना उसको हम बीच बीच से भी कट कर देंगे, पतला थोड़ा कर देंगे। और जो पतला होगा उसको ऐसे ही हम डायरेक्ट काट देंगे। ये पतला है तो इसको हम बीच से नहीं चीरेंगे और जो मोटा वाला है तो उसको हम बीच से चीर के पतला पतला बना देंगे। इस तरह से हम सारे कट करके तैयार कर लेते हैं। यकीन मानिए फ्रेंड्स, एक बार अगर इस तरह से बना लेंगे तो घर में ही आपको मार्केट जाने का ज़रूरी भी नहीं है। होटल से भी बढ़िया आप घर में बना के तैयार कर सकते हैं, इसे स्टोर भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप सारे को हम कट करके तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरह का babycorn का शेप आप दे दीजिएगा। कहीं कहीं हम जो मोटा है उसको हम 2 पार्ट कर दिए हैं, 4 पार्ट भी कर दिए हैं और कोई को ऐसे ही रहने दिए हैं। तो सारे को हम कट करके तैयार कर लिए। अब गर्म पानी इधर हम गैस पे चढ़ा देंगे उबलने के लिए। तो जब पानी अच्छे से उबल जाए तो हम आधा चम्मच हम नमक इसी में डाल देंगे। जब पानी अच्छे से उबल जाए, नमक अच्छे से घुल जाए तो हम सारे babycorn को उसी में हम डाल के इसको हम 1 से 2 मिनट अच्छे से हम बॉयल कर लेंगे हाई फ्लेम पे। अगर आपका babycorn 2 दिन 3 दिन अगर फ्रिज में है तो थोड़ा सूख जाता है तो उसको आप 5 मिनट भी उबाल लीजिएगा। लेकिन अगर फ्रेश है तो 2 मिनट 1 मिनट में भी आपका जैसा babycorn होगा उस अनुसार आप इसको उबाल लीजिएगा।
अब इसमें कुछ हम शिमला मिर्ची कट कर लिए हैं, स्प्रिंग ओनियन भी हम थोड़ा सा कट कर लिए हैं, प्याज एक बड़ा साइज में हम छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं, लहसुन की कुछ ज़्यादा लहसुन हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। अभी मेरा 2 मिनट हो गया, क्योंकि कोई कोई कॉर्न हम मेरा मोटा था तो इसलिए 2 मिनट हम इसको उबाल लेंगे। तो एक बार आप दबा के थोड़ा चेक कर लीजिएगा, जो आधा कुक हो जाना चाहिए तो सॉफ्ट हो जाएगा। तब इसको हम छन्ना में हम निकाल लेंगे, जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा वो नीचे आ जाएगा। गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे। अब इसको एक प्लेट में हम निकाल के रख देंगे। अब कुछ देर इसको हम ठंडा होने देते हैं, तब तक चलिए इसका बेटर बना लेते हैं। तो इसको अच्छे से फैला देंगे तो जल्दी ठंडा हो जाएगा। अब एक हम बड़ा बाउल लेंगे, उसमें हम कॉर्नफ्लावर लेंगे। तो 3 चम्मच हम कॉर्नफ्लावर डालेंगे और 2 चम्मच हम इसमें मैदा भी डालेंगे। तो इसी चम्मच के नाप से हम डालेंगे। इस दोनों को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के और इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। नमक हम पहले ही डाल दिए थे, इसलिए इस समय हम नमक नहीं डालेंगे। अगर आप चाहे पहले नमक नहीं डालेंगे तो इस समय आप नमक डाल सकते हैं। तो इसको गाढ़ा पेस्ट हम बना लेंगे, ज़्यादा पतला नहीं कीजिएगा, गाढ़ा ही पेस्ट हम रखेंगे। तो इसको अच्छे से मिक्स करेंगे जो थोड़ा भी लम्स ना हो। देखिए रिबन कैसे बन रही है, उसी तरह का हम इसको बेटर को हम बना के रेडी कर लेंगे। ये babycorn भी ठंडा हो गया। अब इसी में हम सारे को डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अच्छे से मिलाएंगे जो चारों तरफ अच्छे से कोट हो जाए इसका बेटर को। चारों तरफ हम चम्मच से इसको हम, क्योंकि कॉर्नफ्लावर थोड़ा सा जमने लगता है तो इसलिए हम अच्छे से मिक्स कर देंगे जो अच्छे से ऊपर से कोट हो जाए। अब इधर हम गैस पे एक पैन में तेल गरम होने के लिए हम रख देते हैं। तो तेल जब हम अच्छे से गरम हो जाएगा तो एक डाल के हम चेक पहले कर लेंगे, क्योंकि ठंडा तेल में नहीं रखेंगे, नहीं तो तेल सोख लेगा। तो अभी थोड़ा और तेल गरम होना है, थोड़ा अच्छे से तेल हम गरम कर लेंगे। उसके बाद हम एक एक करके चारों तरफ फैला के डालेंगे।
तो जब डालिएगा तो उस समय थोड़ा सा धीमा फ्लेम कर दीजिएगा मीडियम पे, नहीं तो हाथ जलने लगेगा। और लेकिन तेल अच्छा से गर्म जब हो जाए तभी ये ही कॉर्न को डालिएगा। अब एक एक हम उठाएँगे और चारों तरफ फैला के हम तेल में डालते जाएँगे। तेल आप रिफाइन ऑयल लीजिएगा, मस्टर्ड ऑयल से स्वाद अच्छा नहीं आएगा, तो रिफाइन ऑयल का ही यूज कीजिएगा। चारों तरफ हम अच्छे से फैला के रख दिए। तो हम 30 से 40 सेकेंड के लिए इसको टच नहीं करेंगे, इसको मीडियम फ्लेम पे हम पकने देंगे। 40 सेकेंड के बाद हम इसको पलटेंगे। तो इस तरह से आप घुमा सकते हैं, लेकिन उसको टच नहीं कर सकते हैं। 40 सेकेंड के बाद हम इसको पलटेंगे। तो इसको हम पलट देंगे और सारे ज्वाइंट कोई कोई हो गया है तो उसको ज्वाइंट को भी हम अलग-अलग इसी समय कर देंगे, क्योंकि एक तरफ अभी नहीं पका है तो आराम से टूट जाएगा। आप चाहें तो बाद में भी इसे तोड़ सकते हैं, लेकिन इस समय अगर तोड़ेंगे तो क्या होगा, अच्छे से चारों तरफ ये पक जाएगी। तो इसको हम 2 से 3 मिनट हम अच्छे से क्रंची कर लेंगे। देखिए इस तरह से जब कलर आ जाए बिल्कुल क्रंची, तब इसको हम एक छन्ना पे हम सारे निकाल लेंगे। जो भी एक्स्ट्रा तेल होगा वो सारे नीचे आ जाएगा और इसको एक हम प्लेट में रखते जाएंगे। तेल जब भी गर्म है ही तो इस समय फिर हम दूसरा बैच वाला भी हम इसी में डाल के उसको भी हम फ्राई कर लेंगे। तो इसको भी हम एक एक करके चारों तरफ फैला के इसको भी 2 से 3 मिनट हम और अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। और जो थोड़ा सा बच गया है बेटर ना, उसको हम बाद में यूज करेंगे। तो इसको भी हम उलट पलट के इसको भी हम निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप चाहे तो डबल फ्राई करके 1 मिनट में भी आप बना के तैयार कर सकते हैं। तो इसी को स्टोर भी करना हो तो इतना ही फ्राई को हम रख देंगे कोई कंटेनर में। तो होटल में ऐसे ही फ्राई करके पहले ही लोग रख देता है, फिर हम जब ऑर्डर देते हैं तब इतना जल्दी दे पाता है, नहीं तो सारे एक बार नहीं वो बना के दे सकता है। तो आप भी इस तरह से घर में कर सकते हैं। तो हम पैन में थोड़ा सा तेल फिर से डाल लिए हैं और इसको हम मिर्ची को हम 1 मिनट हाई फ्लेम पे इसको हम रोस्ट कर लेंगे।
क्रंची रहना ही चाहिए, लेकिन थोड़ा सा हमको हल्का नरम करने के लिए हम एक मिनट ही इसको पका लिए हैं। मिर्ची को और उसी प्लेट में हम निकाल लेंगे। फिर से थोड़ा सा और हम पैन में तेल डालेंगे दो चम्मच। अब इसमें हम लहसुन लहसुन थोड़ा सा हम ज़्यादा ही डाल दिए हैं। इसमें ज़्यादा लहसुन डालने से खाने में अच्छा लगता है। तो इसको हम अच्छे से भून लेंगे, एक कच्चा नहीं रहना चाहिए। अच्छे से जब भून लेंगे तो इसका फ्लेवर खाने में अच्छा लगता है। तो थोड़ा सा जब कलर चेंज हो जाए उसके बाद हम मिर्ची रखेंगे, साथ में प्याज भी रख देंगे। इस सारे को भी हम हाई फ्लेम पे ही भूनेंगे। एक मिनट इसको भी हम भून लेंगे अच्छे से। अब इसके बाद हम थोड़ा सा हम सोया सॉस रखेंगे, तो एक चम्मच सोया सॉस रख दीजिएगा। ज़्यादा नहीं रखिएगा, नहीं तो कड़वा हो जाता है इसका भी फ्लेवर, तो आप हिसाब से रखिएगा। मेरा चम्मच बड़ा है इसलिए हम थोड़ा ही कम रखे हैं। ये टोमेटो केचप हम होममेड ही है, इसका भी वीडियो आपको मिल जाएगा, हम डाले हुए हैं मेरे चैनल पे। तो होममेड ही हम टोमेटो केचप भी डाले हैं। चिली पेस्ट भी हम एक चम्मच डाल देंगे, ये भी होममेड ही है। आधा चम्मच हम शेजवान चटनी भी डाल देंगे। ये सारे होममेड ही हम घर में बनाए थे, वही हम डाले हैं। आपके पास नहीं हो तो आप रेडीमेड भी यूज कर सकते हैं। तो जो ये इसमें वेटर थोड़ा सा बच गया था उसी में हम थोड़ा सा और पानी आधा कप डाल दिए हैं और इसको पतला घोल बना लेंगे। अब अभी फ्लेम मेरा धीमा कर दिए हैं क्योंकि प्याज जल जाता, इसलिए हम धीमा फ्लेम करके उसमें हम सारे घोल को डाल के अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। जब अच्छे से मिक्स हो जाए फिर इसमें हम शिमला मिर्ची भी डाल देंगे। इसको भी हम मिक्स कर लेंगे।
अब स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे, क्योंकि babycorn में मेरा नमक है पहले से ही, तो ये सब्जी के अनुसार ही हम नमक इसमें डालेंगे। थोड़ा सा हम काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। तीखा आप अपने अनुसार भी कर सकते हैं, कम ज़्यादा। अब लास्ट में हम babycorn डालेंगे और इसको 30 से 40 सेकेंड में हम अच्छे से मिक्स करके निकाल लेंगे। तो इसमें हम अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि ज़्यादा देर इसको अगर छोड़ेंगे तो नरम पड़ जाएगी, तो खाने में टेस्टी नहीं लगेगी। तो इसलिए इसको हमको क्रंची ही रखना है। तो इसको अच्छे से मसाले को हम ऊपर तक कोट करने के लिए अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। इसके बाद ऊपर से हम थोड़ा स्प्रिंग ओनियन हम डाल देंगे, इससे फ्लेवर बढ़िया आता है। गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे। अब बिल्कुल खाने के लिए एकदम तैयार हो गया। तो इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए। होटल में देखते हैं कैसे आपको क्रंची क्रंची मिलता है, उसी तरह आपको घर में ही आप बना के तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल क्रंची है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब बिल्कुल खाने के लिए तैयार है। तो फ्रेंड्स, कभी भी आप होटल में जाते हैं तो कितना महंगा मिलता है ना babycorn, तो आप इस तरह से घर में ही ले आइए और घर में ही बना के बच्चे बड़े सभी को दीजिए। सभी को फेवरेट है। कोई भी जाता है तो ज़्यादातर चाहता है जे हमें होटल में स्टार्टस में यही मिले, तो होटल में काफ़ी महंगी मिलती है। तो आप घर में भी इस तरह से बिल्कुल सस्ते में और टेस्टी सी बना के तैयार कर सकते हैं। तो दिखने में कितना अच्छा लग रहा है। अगर आप लोग को अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। अगर चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब फ्रेंड्स, लाइक करने में आप लोग कंजूसी करते हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो आप इसे स्टोर करने के लिए क्या कीजिएगा, जैसे हम तल के रखे थे उसको एक कंटेनर में रख दीजिएगा और जब बनाना हो तो उसको 30 से 40 सेकंड के लिए या 1 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे क्रंची कर लीजिएगा और प्याज शिमला मिर्ची डाल के इसको 1 मिनट में बना के इस तरह से खा सकते हैं। तो लीजिए आप लोग भी टेस्ट करके बताइए आप लोग को कैसी लग रही है। तो अगर मेरी वीडियो आप लोग को अच्छी लगती हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपने दोस्तों में भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.